दोस्तों, धनतेरस आने से पहले जितना जल्दी हो सके घर से ये चीज तुरंत हटा दें, इसी में आपकी भलाई है। साथ में ये भी जानिए, महिलाओं को धनतेरस पर ऐसे कभी नहीं सोना चाहिए, माता लक्ष्मी हो सकती हैं क्रोधित। दोस्तों, धनतेरस का पर्व हमारे देश में बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया जाता है। इस पर्व को खुशियों का आगाज कहा जाता है। धनतेरस पर साफ सफाई करने का बड़ा ही महत्व है। शास्त्रों के अनुसार धनतेरस के दिन ही पूरे घर की साफ सफाई अच्छे से की जाती है और शाम के वक्त खरीदारी की जाती है। जैसे कोई बर्तन आदि खरीदता है तो कोई गहने आदि। लेकिन इसी के साथ ही क्या आप जानते हैं, धनतेरस पर ऐसी साफ सफाई कभी नहीं करना चाहिए। माता लक्ष्मी उल्टे पांव वापस चली जाती है, पूरा घर बर्बाद हो जाता है। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, नंबर वन, खास धनतेरस पर माता लक्ष्मी उसी के घर में आती है जहां पर कचरा कबाड़ खाना कभी ना पड़ा हो। तो ऐसे में खास तौर पर धनतेरस के दिन आप इन कबाड़ खानों को बाहर कर दें, क्योंकि माता लक्ष्मी को इन सभी वस्तुओं से नफरत है, जैसे टूटे फूटे बिजली के उपकरण, टूटी फूटी चप्पलें, खंडित मूर्तियां, टूटी हुई झाड़ू, मकान में दरारें आ जाना, पुराना कबाड़ खाना अगर घर में हो तो माता लक्ष्मी क्रोधित हो जाती है और कभी नहीं आती ऐसे घर में। इसीलिए जितना जल्दी हो सके इन चीजों को बाहर करें। दोस्तों, नंबर टू, खास धनतेरस पर पूरे घर की अच्छे से साफ सफाई करने के बाद घर को गंगा जल से छिड़काव करना ना भूलें। ऐसा करने से पूरे घर की शुद्धिकरण हो जाती है। माता लक्ष्मी बहुत प्रसन्न होती है और वहीं पर अपना स्थान बना लेती है। दोस्तों, नंबर थ्री, धनतेरस और दीपावली पर महिलाओं को सुबह तुरंत जल्दी उठ जाना चाहिए, क्योंकि यही वो समय होता है जब माता लक्ष्मी धरती पर आकर हर घर की ओर देखती है और जहां पर साफ सफाई बा पूरा घर जगमगा रहा होता है तो माता लक्ष्मी वहीं पर अपना स्थान अस्थायी रूप से बना लेती है और उस घर को धन धान्य से खुशियों से माला माल कर देती है। इसीलिए देर से कोई भी महिला ना उठे। दोस्तों, नंबर फोर, अगर आपके घर में जाला है तो आप कभी भी बर्बाद हो सकते हैं। घर में जाला होने से माता लक्ष्मी कभी नहीं आती। घर में जाला तरक्की को रोकता है और परिवार उस जाल में फंसता चला जाता है। दोस्तों, नंबर फाइव, धनतेरस के अवसर पर बा दीपावली के अवसर पर शारीरिक संबंध कभी नहीं बनाना चाहिए। माता लक्ष्मी नाराज हो सकती है। साथ ही साथ इस पर्व पर घर में मांस, मदिरा बा लहसुन प्याज का इस्तेमाल भी कभी नहीं करना चाहिए। माता लक्ष्मी आपसे क्रोधित हो सकती है, आप बर्बाद भी हो सकते हैं। ऐसा पाप कभी मत करना। दोस्तों, महालक्ष्मी को सच्चे दिल से अगर याद करो तो वो अवश्य सुनती है। अगर आप सच्चे दिल से माता लक्ष्मी को अपने घर पर बुलाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखें, महालक्ष्मी आपका हमारे घर में स्वागत है। जय माता लक्ष्मी। माँ के लिए एक लाइक तो बनता है।